हेलो एब्रिवान, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू सिवा स्कूल आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी और आज हम हिंदी में दो वर्ण वाले, तीन वर्ण वाले और चार वर्ण वाले शब्द करेंगे सबसे पहले हम यहां पर क्लास वर्ण लिखेंगे और आज की देट लिखेंगे, तो आज की देट क्या है? 6, month 10, year 2021, अब हम हेडिंग डाल रहे हैं, दो वर्ण वाले शब्द लिखो, दो वर्ण वाले शब्द लिखो, इस तरीक से हेडिंग डालना है और उसके बाद लिखना स्टार्ट करो, सबसे पहले लिखेंगे कल, कल, फीट, नल, चल, रथ, घर, उसके बाद, मन, नर, कर, जग, ओके? यह हैं, दो वर्ण वाले शब्द, ओके? अब हम लिखेंगे, तीन वर्ण वाले शब्द तीन वर्ण वाले शब्द, दूसरा पेज ओपन करो, और हेडिंग डालो, तीन वर्ण वाले शब्द लिखो, ओके? तीन वर्ण वाले शब्द लिखना स्टार्ट करो, र, म, न, जिसमें तीन वर्ण आते हो, वो तीन वर्ण वाले शब्द होते हैं, तो यहां पर देखो तीन वर्ण है न, तो लिखो, र, म, न, उसके बाद, ज, ग, त, फिर, क, ल, श, क, म, ल, और, क, द, म, उके? इसके बाद यहां पर लिखो, ग, ग, न, फिर, क, र, ल, क, र, म, म, न, न, और, क, र, न, ओके? यह हो गए हमारे तीन वर्ण वाले शब्द, अब हम लिखेंगे चार वर्ण वाले शब्द. अब नेक्स्ट पीज ओपन करो, और अब हम लिखेंगे चार वर्ण वाले शब्द. हेडिंग डालो, चार वर्ण वाले शब्द लिको, जिसमें चार वर्ण होते हैं, वो चार वर्ण वाले शब्द कहलाते हैं, देखो एक, दो, तीन, चार, चार वर्ण है ना, इस तरीके से, ओके? तो चलो लिखना स्टार्ट करते हैं जगमग उसकी बाद टम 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 नट खट नट खट पान घट पन घट चम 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 और बरतन यह हो गए हमारे चार वर्ण वाले शब्द तो इसी तरीके से आपको दो वर्ण वाले तीन वर्ण वाले और चार वर्ण वाले शब्द कम्प्लीट करने हैं और कम्प्लीट करने के बाद फोटो क्लिक करकर स्कूल का जो WhatsApp नमबर है उस पर सेंड करने हैं ओके थैंक यू